तो गाइस यहाँ पे क्या दे रखा है आपके पास, आई वी ग्राफ है और आई वी ग्राफ में आपको बताना है कि ये रजिस्टेंसेस बता रहे हैं। खैर स्लोप जो आई वी ग्राफ का होता है, स्लोप के अगर हम बारे में बात करें, स्लोप, तो स्लोप क्या होता है basically, change in Y coordinate upon change in X coordinate. यहाँ पे जो वाई कोऑर्डिनेट है गाइस वो क्या है, करंट है, और एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, वोल्टेज है। तो अगर किसी भी ग्राफ का हम लोग देखते हैं Y coordinate upon X coordinate, तो ये आपका क्या हो गया, आई हो गया, और ये आपका हो गया वी। तो ये हो गया आई बाई we. और हम लोग ओम्स लॉ से क्या जानते हैं, V equals to I into R होता है। आई आई कैंसिल हो गया, ये आ गया वन बाई are. इसका मतलब जो slope of I V graph है वो वन बाई are को बताता है, या इसी को हम कंडक्टेंस कहते हैं या रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टेंस। हमें क्या पता चलता है, अगर स्लोप क्या हुआ, स्लोप ज़्यादा हुआ, अगर हम लोग स्लोप कहते हैं, स्लोप हमारा ज़्यादा हुआ तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब देखिए गाइस, इसमें सबके स्लोप तो एटलीस्ट सबके अलग-अलग हैं, है ना। जो आपका आर थ्री का स्लोप है वो सबसे कम है और जो आर वन का स्लोप है सबसे ज़्यादा है। अब चूंकि आर थ्री का स्लोप सबसे कम है, इसका रेजिस्टेंस सबसे ज़्यादा होगा, तो आर थ्री आपका ऑप्शन कौन दिख गया, सी दिख गया। और आर वन का स्लोप सबसे ज़्यादा है तो इसका वैल्यू क्या होगा, इसका रेजिस्टेंस की वैल्यू सबसे कम होगी। Thank you guys.